क्या आपके पति आपसे इसी तरह झूठ बोलते हैं? तो आज का शो आप जरूर देखिए। शादी की बात रोज हो रही है, लेकिन शादी के बाद अपने पति को कैसे झूठ बोलने से रोकें और अगर वो बोले तो तुरंत पकड़ लिया जाए, आज आपके पति की बात ही होगी। आज वो उपाय जानेंगे जिससे पतिदेव आपके कंट्रोल में रहेंगे, आपकी हर बात को मानेंगे, कहीं अफेयर नहीं चलाएंगे। वो ब्यूटी टिप भी सिखाऊंगी जो पति को भाएगी, उनको आपकी ओर और ज़्यादा अट्रैक्ट करेगी। अगर आपकी लाइफ में रोमांस कम हो रहा है तो रोमांस बढ़ाने वाला वास्तु भी जानेंगे। आज मैं आपको ऐसे पांच महा उपाय बताने जा रही हूँ जिसे आपको रोज करना होगा। बहुत सरल हैं लेकिन ज़रूरी महा उपाय हैं, नोट कीजिए। पहला महा उपाय है, क्या आप घर के बिना कुछ किए निकल जाते हैं? मतलब आपको घर से निकलने से पहले तांबे के बर्तन में पानी ले जाकर तुलसी के, मतलब आपके घर में जो तुलसी होगी ना, तुलसी जी पर जाकर अर्पित करना है और जिस काम से बाहर जा रहे हो उसे तुलसी जी को बताना है। घर में एक छोटा तुलसी जी का पौधा ज़रूर रखें। मैं कई बार पहले भी बता चुकी हूँ, नहीं है तो ले आइए। घर से निकलने से पहले सूर्य देवता को जल अर्पित ज़रूर करें। शादी तो हो जाएगी, लेकिन क्या शादी के बाद आपके पति आपके साथ ऐसे रोमांस करेंगे? क्या आपके पति आपकी हर बात मानेंगे? हर पत्नी चाहती है कि पति उसके कंट्रोल में रहे, पति उसके अलावा इधर-उधर कहीं ना देखे, लेकिन ऐसा होता कहाँ है। आज होगा। मैं आपको उपाय बताने जा रही हूँ जो शादी के बाद आपके पति को आपके काबू में रखेगी। पति को कंट्रोल करने वाला उपाय। इस मंत्र का प्रयोग पति पत्नी दोनों में कोई भी या कोई एक कर सकता है। इससे आपको करने के लिए पहले सिद्ध योग में मंत्र का 1100 बार जाप करना है और मन में बहुत पार्टनर के लिए प्यार होना चाहिए। फिर पार्टनर को पान खिलाइए, इससे आपके लाइफ पार्टनर जीवन भर आपके साथ कंपैटिबिलिटी बनाए रखेंगे। इस उपाय से पति पत्नी के लिए बहुत ही ज़्यादा रोमांस को भर सकता है। मंत्र नोट कीजिए। जहाँ पर अमुक है वहाँ पर अपने लाइफ पार्टनर का नाम आपको लेना है। जैसे अगर नाम आदित्य है तो आदित्य जय जय सर्वव्यानम स्वाहा। पति पत्नी के संबंधों में अगर बिखराव आ गया है तो पति या पत्नी संभव हो तो दोनों इस मंत्र का जाप करें। पांच माला का जाप 21 डेज तक डेली आपको करना है। जाप पूरे विश्वास के साथ कीजिए, शादीशुदा जिंदगी में प्यार बढ़ेगा। अब दूसरे उपाय की बात करते हैं। अगर पति का अफेयर कहीं चल रहा है, वो आपकी तरफ देखते भी नहीं हैं, तो आपको इस मंत्र का जाप करना है। मंत्र है ओम नमो महायक्षिणे मम पति में वश्य कुरु कुरु स्वाहा। इसकी 10 माला का जाप आपको करना है।
इस मंत्र से जब आप जाप करते हैं तो ये सिद्ध हो जाता है। इसके बाद किसी भी मिठाई को इस मंत्र से सात बार ऐसे बोलकर मिठाई पर आप अपने हस्बैंड को खिला सकते हैं। देखिए, आपकी इंटेंशन उनको ओवर पावर करने की नहीं होनी चाहिए, उन्हें सही रास्ते पर लाने की होनी चाहिए। इससे इनकी प्रोटेक्शन, इनका साथ, इनका तालमेल आपसे बना रहेगा। और इनको कोई बीमारी वगैरह अगर है, अगर आपके हस्बैंड को कोई बीमारी वगैरह है तो बस छुआ दे। ऐसा लगातार 21 डेज तक करें, इससे पति और आपकी कंपैटिबिलिटी अच्छी हो जाएगी और आपके जीवन में किसी भी दूसरी फीमेल की तरफ उनका ध्यान नहीं जाएगा। अब तीसरे उपाय की बात करते हैं। एक मंत्र बताने जा रही हूँ, नोट कीजिएगा। इसका डेली पांच माला का जाप आपको 21 डेज तक करना है। पति का प्रेम आपको मिलेगा। जाप से पहले भगवान गणेश और माँ दुर्गा की पूजा जरूर करें। मंत्र नोट कीजिए। हे गौरी शंकरार्धांगिनी, यथा त्वं शंकर प्रिय तथा माँ कुरु कल्याणी, कांत कांता सुदुर्लभाम। मैंने सोचा क्यों ना कॉमन वाइफ की बात सुनी जाए, जाना जाए उनको पतियों से क्या शिकायत होती है और पतियों की भी सफाई सुन ली जाए। फिर मैंने आपको इस प्रॉब्लम का परमानेंट सोल्यूशन बता दूंगी।
हस्बैंड तो काफ़ी अच्छे हैं, मुझे उनसे ज़्यादा कुछ शिकायत तो नहीं है, बट एक शिकायत है कि वो उनको गुस्सा बहुत जल्दी आता है और गुस्सा इतना ज़्यादा आता है कि उस क्षण मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता।
मेरी वाइफ से शिकायत ये है कि वो सिस्टमेटिक करने की कोशिश ज़्यादा करती है, सारी चीज़ें घर में सब चीज़ें अपनी जगह पे सही रखी हो, कोई चीज़ें इधर उधर फैली नहीं हो, वो थोड़ा मुश्किल होता है।
कहीं आउटिंग का प्लान बनाते हैं या कुछ कि आज यहाँ घूमने, वहाँ पर कुछ नहीं है देखने के लिए, कुछ जगह नहीं है। आउटिंग में वो थोड़े से बचते हैं, दूर भागते हैं। उनको फैमिली के साथ टाइम देना ज़्यादा पसंद है और हम ये चाहते हैं कि कभी-कभी हम बच्चों को लेके थोड़ा सा बाहर निकलें।
मेरा जो नेचर ऑफ जॉब है उसमें टाइम की बहुत ही शॉर्टेज होती है और जब भी मुझे छुट्टी होती है वो चाहती है कि छुट्टी पे मुझे मैं उनको कहीं पे शॉपिंग पे या पे कहीं सिनेमा लेकर जाऊं। मैं चाहता हूं कि उस दिन मैं घर पे रेस्ट करूं। यही मेरी एक उनसे शिकायत है कि वो मुझे समझने की कोशिश करें।
कितनी मज़ेदार नोकझोंक थी, लेकिन मुझे तो प्रॉब्लम सॉल्व करनी है ना, तो आपको पति पत्नी के बीच होने वाली दिक्कतें दूर करने का उपाय बताती हूँ। देखिए, मंगल दोष की वजह से भी कई बार मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम, कलह बनी रहती है, स्ट्रेस बना रहता है। ऐसे में हस्बैंड या वाइफ या फिर दोनों ट्यूसडे का फास्ट रखें, हनुमान जी को लाल बूंदी, सिंदूर और चोला चढ़ाएं, तंदूर की मीठी रोटी दान करें। मंगलवार को सात बार एक मुट्ठी रेवड़ी नदी में प्रवाहित करें। ज़रूरतमंदों को मीठा भोजन कराएं। मंगल और केतु के बुरे प्रभाव से मुक्ति के लिए ब्लड डोनेशन कीजिए। चांदी का बिना जोड़ वाला छल्ला पहनिए। इससे कुंडलियों का मांगलिक दोष दूर होकर पति पत्नी के बीच आपसी प्रेम बढ़ेगा। अगर पति आपसे मारपीट करते हैं तो हर संडे को अपने घर और बेडरूम में गूगल की धुनी करनी चाहिए और मार किसी भी हाल में नहीं खाइए।
धुनी करने से पहले पति के साथ अपने संबंधों के लिए दिल से प्रार्थना कीजिए। फिर देखिए मैं जो बोल रही हूँ, आपके पति से आपके संबंध कैसे सुधर जाते हैं। आज मैं रोज करने वाले पांच महा उपाय बता रही हूँ। अब दूसरे महा उपाय की बात कर लेते हैं। क्या आपके भाग्य का ताला खुल नहीं रहा है? सबसे सरल लेकिन असरदार उपाय है रोज अपने पेरेंट्स के, माता-पिता के पैर को छुएं, उनके हाथ अपने सर पर रखकर आशीर्वाद जरूर लें। माता-पिता की दुआओं में जितनी शक्ति होती है, असल उसी से हम, हम उससे अवेयर ही नहीं होते। देवताओं को भी प्रसन्न करना मुश्किल है, लेकिन माँ-बाप की दुआएं अगर आपको मिल गई तो सारे देवता, सब भगवान हर तरह से प्रसन्न हो जाते हैं। पति पत्नी की बात होती है तो ज़्यादातर पत्नियों को शिकायत रहती है कि उनके पति झूठ बोलते हैं और पतियों की सफाई होती है कि पत्नियां बेकार का शक करती हैं। बस इसी बात पर महाभारत शुरू हो जाती है। तो आज मैं पति और पत्नियों की हेल्प कर देती हूँ, पत्नियों की थोड़ी ज़्यादा। आज मैं आपको वो लक्षण बताऊंगी जिससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपके पति सच बोल रहे हैं या झूठ। पहला तरीका, पति झूठ बोलते वक्त भी ऐसा कॉन्फिडेंट हो सकते हैं कि लगे कि झूठ ही नहीं बोल रहे हैं, लेकिन अगर वो बोलते वक्त अचानक हाथ पैर हिलाने लगे या बैठे-बैठे पाँव चलाने लगे तो इसका मतलब कुछ गड़बड़ है। दूसरा तरीका, आंख हमारे मन का आईना होती है, इसीलिए अगर पति आंख से आंख मिलाकर बात करते हैं तो इसका मतलब वो कुछ छिपा नहीं रहे हैं। लेकिन अगर आंख इधर उधर गई तो समझ जाइए। हम्म? पति का झूठ पकड़ने का तीसरा तरीका, अगर पति की आवाज़ में घबराहट लगे, टोन बदली हुई लगे, तो इसका मतलब पति कुछ छिपा रहे हैं, सावधान हो जाइए। चौथा तरीका, नॉर्मल तरीके से बात करते हुए आपके पति बहुत धीरे और सोच समझकर बात करने लगे, तब भी ये शक होने लगता है। पांचवा तरीका, झूठे पति झूठ बोलने के तनाव की वजह से बहुत तेज़ी से पलक झपकाते हैं। ऐसा एक सेकंड में पाँच या छः बार हो तो वो अपनी ईमानदारी जताने पर स्ट्रेस देते हैं। सच कहूँ या कसम से कहूँ, इस शब्दों का इस्तेमाल करते हैं तो सावधान हो जाइए। चलिए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। अगर किसी वजह से हस्बैंड वाइफ के बीच झगड़े बढ़ने लगे, इश्यूज आने लगे, तो एक दूसरे को एक दूसरे का झूठा शहद या फिंगर से शहद चटाया करें। शहद यानी कि शुक्र, और इसमें थोड़ा सा मंगल का भी पार्ट है। एक दूसरे को शहद चटाने से आपके जीवन में रस वापस आ जाता है। अगर ओपनली ना चटा सकें तो किसी तरीके से किसी फॉर्म में दूध में मिलाकर दिया करें। और एक बात, एक शहद की बॉटल में अपनी शादी की तस्वीर या अपने हनीमून की तस्वीर डालकर शहद की बॉटल को टाइट बंद कर कर साउथ वेस्ट में पीले कपड़े में लपेट कर रखने से भी मैरिड लाइफ में फिर से मिठास आ जाती है।
रोज करने वाले पांच महा उपाय में तीसरा महा उपाय क्या है जानिए। क्या आप चाहते हैं रोज आपका हर काम बने? घर से निकलने से पहले एक नींबू अपने सिर के ऊपर से सात बार उतार कर किसी भी चौराहे पर छोड़ दीजिए या किसी भी पेड़ के पास छोड़ दीजिए। याद रखिए, छोड़ने के बाद पीछे मुड़कर नहीं देखना है, सीधा अपने काम पर जाएं। इस तरह रोज आपके काम बनने शुरू हो जाएंगे। पति पत्नी के बीच प्यार रहे, कोई अनबन ना हो, इसके लिए ज़रूरी है कि शादीशुदा ज़िंदगी का वास्तु एकदम सही होना चाहिए। मैं आपको पूरी जानकारी देती हूँ। पति पत्नी के रिश्तों को बनाए रखने के लिए वास्तुशास्त्र ने दक्षिण दिशा सही बताई है, साउथ और साउथ वेस्ट, इसीलिए बेडरूम इसी दिशा में होना चाहिए। दक्षिण नहीं तो पश्चिम, आप वेस्ट में, साउथ वेस्ट में भी रख सकते हैं। न्यूली मैरिड जोड़ों के लिए डायरेक्शन अच्छी मानी गई है। इन तीन दिशाओं में कोई भी अन्य दिशा बेडरूम के लिए ठीक नहीं है मैरिड कपल के लिए। शादी होने के बाद हनीमून और फिर उसके बाद जोड़े को सबसे ज़्यादा क्रेज फोटो एल्बम का होता है, लेकिन तस्वीर को चुनते समय कपल को तस्वीर की सही दिशा का चयन भी करना चाहिए। वेडिंग डे की तस्वीर लगाने के लिए बेडरूम की पूर्व की दिशा सही रहती है। पूर्व दिशा आपकी शादी को पॉजिटिव एनर्जी देगी। गलती से भी इस तस्वीर को दक्षिण और दक्षिण पश्चिम यानी कि साउथ और साउथ वेस्ट के बीच ना लगाएं, क्योंकि ये जो डायरेक्शन होती है ड्रेनेज की होती है। साउथ और साउथ वेस्ट के बीच में बिल्कुल ना लगाएं। और आप ध्यान रखिए, तस्वीरों को टांगे नहीं लगाएं। नए जो मैरिड कपल की फ़ोटो है, किसी भी शादीशुदा जोड़े की अगर आप फ़ोटो लगाते हैं, इसके लिए बेडरूम सही जगह है, वहाँ एक दूसरे को समय देते समय आपको लगाना चाहिए। वास्तु के अनुसार पति पत्नी दक्षिण दिशा में सिर रखकर सोएं तो बहुत अच्छा होता है। ये दिशा उनकी लव लाइफ, दोनों की आपसी कंपैटिबिलिटी को बढ़ाती है, एक दूसरे के प्रति आकर्षण को बनाए रखती है। वास्तु के अनुसार साफ तौर पर कहा गया कि पति पत्नी के बेड के सामने शीशा ना हो, या फिर जब भी वो बेड पर लेटें उन्हें अपनी रिफ्लेक्शन शीशे में दिखाई ना दे। बेड के पास पति पत्नी के नीले रंग का लैंप रखें। ये नीला रंग एक दूसरे के प्रति आकर्षण को बढ़ाएगा। रोमांस और प्यार को हर पल अपने बेडरूम में बनाए रखने के लिए खुशबूदार फूल और एक सुंदर सी मोमबत्ती ज़रूर जलाएं। फूलों की खुशबू बेडरूम में अच्छे माहौल को फैलाती है और मोमबत्ती की रोशनी बाहर से आ रही किसी भी नेगेटिव ऊर्जा को काट देती है। आप कितनी ही धार्मिक क्यों ना हो, लेकिन बेडरूम में भगवान की तस्वीर ना लगाएं। वास्तुशास्त्र के अनुसार बेडरूम में धार्मिक तस्वीरें होने से पति पत्नी के बीच झिझक पैदा हो जाती है। रोमांस में ये तस्वीरें पति पत्नी के माइंड में एक दूसरे की आ, के लिए रिस्पेक्ट बढ़ाती हैं, लेकिन रोमांस नहीं। लेकिन जितना समय हो सके बेडरूम में इनको ना लगाएं।
फेसबुक पर हमारे एक व्यूअर रोहन ने अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। उनके फादर के सीनियर्स उनको बहुत परेशान करते हैं जॉब में, जिसकी वजह से उनके फादर बहुत स्ट्रेस में रहते हैं। रोहन उपाय जानना चाहते हैं। रोहन अपने फादर को बोलें कि 68 डेज तक डेली सूर्य के सामने खड़े होकर आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ सुन लिया करें। यूट्यूब पे भी इजीली अवेलेबल है। और घर से बाहर जाने से पहले गुड़ खाकर थोड़ा सा पानी पीकर राइट पैर निकाल कर घर से पहले बाहर फिर बाहर जाएं। और ऑफिस में जाते समय भी ऐसा ही करें, राइट पैर पहले अंदर दें, ये प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। अब रोज करने वाले महा उपाय में से चौथा महा उपाय जानते हैं। क्या आप चाहते हैं आपकी तकदीर बदल जाए? अगर आप राह से जा रहे हैं और आपको कोई ज़रूरतमंद दिख जाए तो कम से कम पाँच रुपये या कोई बिस्किट, कोई चिप्स उसे दीजिए। ऐसा करने से आप अपनी तकदीर को बदलने में मदद करते हैं। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल फ्यूचर की बात। क्या करें आप अपनी राशि के हिसाब से कल को अच्छा करने के लिए, मुझसे जानिए। मेष राशि के लोग, चिड़ियों को कल के दिन आप बाजरा जरूर खिलाएं। लक साथ दे रहा है आपका 69%। वृषभ राशि के लोग, घर में हनुमान जी की फोटो आप जरूर लगाइए। लक साथ दे रहा है आपका 73%। मिथुन राशि के लोग, आप कल जरूरतमंद लोगों को खाना खिलाइए। लक साथ दे रहा है आपका 77%। कर्क राशि के लोग, कल अपने इष्ट का, अपने देवी देवता का नाम लेकर फिर घर से निकलें। लक साथ दे रहा है आपका 72%। सिंह राशि के लोग, कल मंदिर में सरसों का तेल दान करें या किसी गरीब को दान करें। लक साथ दे रहा है आपका 63%। कन्या राशि के लोग, हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 67%। तुला राशि के लोग, लक्ष्मी जी की पूजा करें आप। भाग्य साथ दे रहा है आपका 71%। वृश्चिक राशि के लोग, कान के पीछे काला टीका जरूर लगाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 60%। धनु राशि के लोग, शाम को घर में आप किसी भी टाइम कपूर जरूर जलाइए। लक साथ दे रहा है आपका 66%। मकर राशि वाले लोग, कल तुलसी के दो पत्ते खाइएगा। भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%। कुंभ राशि के लोग, कल मंदिर के दान पात्र में पैसे दान करें। लक सपोर्ट कर रहा है कल आपको 68%। और मीन राशि के लोग, कल नेगेटिव सोच से बचना है आपको। किस्मत साथ दे रही है आपका 58%।
अब आपको रोज करने वाले महा उपाय में से आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। सवाल ये है कि क्या आप चाहते हैं बैड रिजल्ट्स आपको ना मिले तो सुबह शिवलिंग पर जल अर्पित करें और घर से निकलते वक्त जेब में पांच काली मिर्च लें। आप पांच लौंग भी डाल सकते हैं। आप अशुभ के बदले शुभ रिजल्ट्स आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। कल आपकी लाइफ के हर संकट को दूर करने वाले उपाय बताऊंगी। ये गुप्त उपाय हैं, इसके बारे में हर कोई नहीं जानता, ये हम कल जानेंगे। लेकिन अभी आप मुझे जाने दीजिए, मेरे जाने का टाइम हो गया है। अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.